दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने इस चैनल में। आज हम आपके लिए बहुत ही बेहतरीन केस लेकर आए। ढूंढ ढूंढ कर हम आपके लिए केस लेकर आते हैं। यह भी एक ऐसा ही केस है, बहुत ही बेहतरीन केस है। इसको क्या हुआ है, इसका हमने क्या उपचार किया है, कैसे डायग्नोसिस किया है, ये संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। उससे पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। दोस्तों आपको जो स्क्रीन पर यह भैंस दिखाई दे रही है या बफेलो दिखाई दे रही है, इसको रेबीज हुआ है। ये हमने डायग्नोसिस कैसे किया कि इसको रेबीज हुआ है, हमें रेबीज के लक्षण क्या क्या देखने को मिलते हैं। सर्वप्रथम रेबीज होता किन कारणों से है? साथियों रेबीज में मुख्य कारण होता है कुत्ते का काटने का, यानी जो पागल कुत्ता अगर आपके पशु को काट ले तो उसके कारण पशुओं में रेबीज हमें देखने को मिलता है। हमने हम जब यहाँ पर आए तो हमने पशु मालिक से हिस्ट्री ली, तो पशु मालिक ने बताया कि हमने इस भैंस को आठ दिन पहले ही ख़रीदा है और ये अचानक से कल से पागल हो गई है और आज ये बैठ गई है पूरी तरीके से। पशु मालिक ने बताया कि कल यह भैंस पूरी तरीके से पागल हो गई थी, जो भी इसके पास जाता है उसको मारने को दौड़ती है और इसके मुंह से झाग भी निकल रहे हैं और लार भी गिरती है और इसने कल से कुछ भी नहीं खाया पिया है, लेकिन फिर भी इसके शरीर में बहुत ही ज़्यादा एनर्जी थी। यही लक्षण है रेबीज का कि पशु खाता कुछ भी नहीं है लेकिन उसके शरीर में बहुत ही ज़्यादा एनर्जी रहती है। पशु मालिक ने बताया कि इसने कल इसके पास जो भी सामान रखा था उसने सबको तोड़ फोड़ दिया है, एकदम से पूरी पागल हो गई है। आंखें इसकी बहुत भयंकर दिखाई दे रही है, कान पूरी तरीके से ऊंचे थे और हमको भी ये अपने पास नहीं आने दे रही थी। यह लगभग एक घंटे से अब नीचे बैठ गई है और अपना मुंह खोल के सांस लेने लगी है। तो हमने इसको डायग्नोसिस किया कि इसको रेबीज हुआ है, यानी प्रॉपर यह केस रेबीज का ही है। तो हम जब वहाँ पहुँचे तो हमने ना तो इसके कहीं मुंह में हाथ लगाए और ना ही हमने कोई इसका इलाज किया है, बस हमने इसको डायग्नोसिस करके ही पशु मालिक को बता दिया है। साथियों इसके लक्षण क्या-क्या देखने को मिलते हैं? लक्षणों में हमें सर्वप्रथम मिलेगा कि पशु मारने को दौड़ेगा, यानी उसके पास जो भी जाएगा, चाहे उसका खुद का बच्चा हो यानी दूसरे काल्फ हो या कोई भी ह्यूमन हो, आप मनुष्य भी अगर उसके पास जाते हैं तो वो आपको मारने के लिए पड़ेगा और उसके पास जो भी सामान रखा होगा उन सबको तोड़ देगा। वो एकदम से बहुत ही विचलित हो जाता है, उत्साह में आ जाता है और उसके मुंह से लगातार झाग निकलेंगे और लार भी गिरेगी। पशु एकदम से यानी पागल हो जाता है, वह किसी को भी नहीं पहचानता है, वह अपने खुद को भी नहीं पहचानता है। साथियों रेबीज पशुओं की एक ऐसी घातक बीमारी जिसमें हंड्रेड परसेंट अगर पशुओं में इसके लक्षण दिख जाए तो हंड्रेड परसेंट उस पशु की डेथ होना निश्चित रहती है। जब आपको दूर से ही जाने में यह सारे लक्षण दिखे तो आप उस पशु के पास कदापि नहीं जाए, आपके लिए घातक हो सकता है। और आप जहाँ तक रही बात उस पशु के मुंह में हाथ बिल्कुल भी ना डालें, क्योंकि रेबीज एक ऐसी बीमारी है जो पशुओं से मनुष्यों में भी आ जाती है, यानी यूँ तो नहीं आती, लेकिन आप जब उसके भैंस के मुंह में हाथ डाल देते ज़बरदस्ती और अगर वो आपको बाइट कर ले, यानी पशु अगर आपको काट ले तो उससे आपको रेबीज होने की आशंका रहती है और कई बार हो भी जाता है। इसीलिए हमेशा ध्यान रखें कि रेबीज से ग्रसित पशु के पास आप कदापि नहीं जाए, इसी में आपका भला है।
यह पशु भी पिछले कल से दो दिन से सभी को मार रहा था, ये कर रहा था, बहुत ही विचलित। लेकिन अब जब हम इसके पास आए तब तक ये आखिरी स्टेज में आ चुका है, यानी अब ये एक से दो घंटे के अंदर इसकी डेथ होना निश्चित है, क्योंकि अब ये पूरी तरीके से थक चुका है और वायरस पूरी तरीके से रेबीज ने इसको घेर लिया है और अब इसकी डेथ होना निश्चित है। तो हम इसको कहीं पर भी हाथ ना लगाएंगे और कहीं पर भी इसका कोई अभी ट्रीटमेंट करना हमें बिल्कुल भी नहीं है। साथियों, रेबीज के केस में आप भी ध्यान रखें कि आप हमेशा पशु के पास ना जाएं और उसके मुंह में भी हाथ ना डालें और उसका ट्रीटमेंट करने की भी आप कोशिश ना करें, क्योंकि इसका कोई ट्रीटमेंट है ही नहीं। इसका ट्रीटमेंट है तो केवल और केवल वैक्सीनेशन, यानी वैक्सीनेटेड। इसीलिए ध्यान रखें, पशुपालकों को भी बता दें हम और डॉक्टरी और वेटनरी डॉक्टर को भी बता दें कि यह बीमारी जब आपके पशु को कोई कुत्ता, पागल कुत्ता काट ले तो उस स्थिति में आप अपने पशुओं को जो रेबीज़ का टीका आता है वह ज़रूर लगाएं। अगर आप टीका लगाने में कोई भूल कर देते हैं या चूक जाते हैं तो आपके पशुओं की बाद में डेथ हो जाती है। तो आप ध्यान रखें कि हमेशा जब आपके पशुओं को किसी कुत्ते ने काटा है, पागल कुत्ते ने काटा है, तो आप उस स्थिति में रेबीज़ का टीका ज़रूर लगवाएं और अपने आप को भी बचाएं और अपने पशु को भी बचाएं। और पशु मालिक को भी बता दें कि आप भी इसके मुंह में हाथ ना डालें और अगर उन्होंने मुंह में हाथ डाला है तो उनका भी बोल दें कि आप रेबीज़ का टीका भी लगवा लें और साथ साथ जो टेटनस का इंजेक्शन आता है वह भी लगा दे, वह भी लगा ले। और अगर वेटनरी डॉक्टर ने किसी ने इसको डायग्नोसिस सही से नहीं किया और उसका इलाज कर दिया है और कहीं उसके मुंह में हाथ डाल दिया है तो आपसे भी निवेदन रहेगा कि आप सबसे पहले वैक्सीन ज़रूर ले और जो टेटनस का टीका था वह भी लगाए और रेबीज़ का दोनों की वैक्सीनेशन ज़रूर करवाए। चाहते हो इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। हमारा यह video बनाने का मकसद यही ताकि आपको रेबीज़ की जानकारी मिले और अच्छे तरीके से आपको समझ में आए, ताकि आप भी इससे बच सके। यह जो भैंस है यह भी बार बार जमाई लेने की कोशिश कर रही है, यानी मुंह खोल के, पूरा मुंह खोल के फिर बंद करेगी पूरा, लेकिन अब ये आखिरी स्टेज में आ गई है। ये तो ना तो खड़ी हो पा रही है और ना ही किसी को मार पा रही है, यानी पूरी तरीके से अब इसका दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है और अब इसकी डेथ होना निश्चित है। धन्यवाद।